एक एपल को लेके हो चुका है घर में बवाल और ये बवाल करने वाला कोई और नहीं है आपका प्यारा अविनाश मिश्रा ही है जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि ये उंगली की सर्जरी करवाके आया था कि भई मेरी उंगली इतनी जादा हाड कर दो ना क्यो आपर अविनाश कुछ दिनों पहले ये बात बोल रहा था कि अगर इतनी सी भी चीज है तो 18 लोगों में बटेगी और अब जो है अकेला एक एपल खुदी खा गया और उसके बाद जो है ये चीज बोल रहा है कि भई चुम के सामने और दूशे लोगों के सामने ये चीज क करनवीर ने बोली कि इसको एक एपल दे दो तो जब चुम ने इसके ऊपर जो है विरोध किया कि भई ये चीज तुम नहीं कर सकते हो तब वहां पर बार बार यही बात बोल रहा है करनवीर ने बोला करनवीर ने बोला हुआ बबाल तो करनवीर भी आया तो करनवीर ने बो तो बोला भाई यह तो खाने का था ना तो अच्छा यह खाने का था तो मतलब कि तुम्हेरे कंधे पर रखके बंदूख जो है वो चला रहा है तो यानि की करनवीर का कहना यह है कि भाई अगर मैंने ऐसी बात बोल दी तो वो चीज तू मान लेगा तेरे को भी तो कॉमन सेंस तू ने तो यह सब चीज बोरत है ना कि एक चीज जो है 18 लोगों में बटनी चाहिए अगर एक एपल भी है तो तू अकेले कैसे खा लिया वो चीज अब मैं तुझे यह बात बोलता हूं कि अब जो भी खाना बन रहा ना वो तू नहीं खाएका यह बात मान और यह भी तो भी खाने की बात है तो फिर दुबारा से अग्रासिव हो गया विनाश और बोले लग गया कि भाई आप लोग जितना स्टैंड कर रहे है अपनी चगह पर मैं भी अकेल आपनी चगह पर स्टैंड कर रहा हूं भाई कर रहा है तू स्टैंड बट अगर तुझे यह चीज है क कि तू फाइट 18 लोगों के लिए कर रहा था तो तू अपनी बातों से पलट तो मत तू अब जो है अचाना की एक एपल देर को मिला फटावट खा लिया ठीक है सब लोगों को भूग लगी है बाहर शुरूती का बैठके और रो रही है वो बोल रही है कि मेरे को खाना नही कि कैपल लेके खा लोगे तो किसी की भी जलेगी भाई क्या कहते हैं आप लोग बताइए जरूर इसी के साथ नहीं लेती हूं जाज़त नमस्कार